SJVN पिछले 20 दिन से इस शेयर को आखिर हो क्या गया है? ये शेयर 15 फरवरी के आसपास लगभग एक सौ बीस रुपए के आसपास था और आज 5 मार्च है और अब भी एक सौ बीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। शेयर जो है काफी समय से चला नहीं है और देखा जाए तो लगातार इसके अंदर नई नई गुड न्यूज आ रही हैं, चाहे इसके कैपेक्स को लेकर हो, कैपेसिटी एडिशन को लेकर हो, किसी भी तरीके की न्यूज गुड न्यूज हो, पर आप देखें शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं है, जबकि इस समय शेयर के अंदर अच्छा खासा मूवमेंट होना चाहिए। और देखा जाए तो ये शेयर जो है अपने हायर लेवल एक सौ सत्तर रुपये से लगभग तीस परसेंट की करेक्शन दिखा चुका है और अब एक सौ बीस रुपए के आसपास काम कर रहा है। तो अगर आपके भी मन में यही सवाल है कि ये शेयर चल क्यों नहीं रहा है और चलेगा तो किन बेसिस पर चलेगा आने वाले समय में, तो आज का ये वीडियो आपके काम का साबित होने वाला है। दरअसल इस कंपनी को हमने पास्ट में फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी कुछ इसके अंदर कवर किया है, लोअर लेवल पर भी इस कंपनी को कवर किया है, पर अब इस कंपनी को कवर करना और जरूरी हो चुका है क्योंकि जो कंपनी के अंदर स्टेबिलिटी इस समय है, प्राइस में जो ठहराव दिख रहा है, उसको लेकर काफी लोगों को अब परेशानी है कि क्या स्टॉक का टॉप तो नहीं बन गया है। अगर सीधी सीधी बात करें तो कई लोगों के मन में ये सवाल है कि क्या SJVN के शेयर में अब टॉप बन गया है। तो उसके लिए आपको कंपनी के बारे में काफी कुछ चीजें समझनी होंगी जो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। सतलुज जल विकास निगम लिमिटेड एक सरकारी कंपनी है, ये तो आप सभी जानते हैं, और ये भी आपको पता है कि कंपनी ने एक साल के अंदर बड़ा बेहतरीन रिटर्न दिया है, लगभग 250% का रिटर्न इस कंपनी ने बनाकर दिया है और हायर लेवल से इसके अंदर 30% की करेक्शन भी आई है, यानी कि एक सौ सत्तर रुपए वाली कंपनी लगभग एक सौ बीस रुपए के आसपास एट प्रेजेंट खड़ी है। और ये कंपनी के अंदर देखा जाए तो अभी कुछ दिन पहले भी एक गुड न्यूज आई, न्यूज को आए हुए लगभग 24 घंटे भी नहीं होंगे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने लगभग 5500 करोड़ रुपए के सात प्रोजेक्ट SJVN के जो है उनकी फाउंडेशन रखी है और उसके बाद भी आज इस शेयर में जरा सा भी मूवमेंट नहीं है, यानी कि शेयर जो है अभी भी वहीं अटका हुआ है। बाजार ने इस न्यूज़ को भी पॉजिटिवली नहीं लिया, जबकि काफ़ी बड़ा कैपेक्स है अगर देखा जाए इस सेक्टर के अंदर। तो निश्चित सी बात है सभी के मन में सवाल आएगा कि इतनी बड़ी न्यूज़ भी आने के बाद भी शेयर में अगर मूवमेंट नहीं है तो यानी कि कहीं ना कहीं ये सब न्यूज़ डिस्काउंटेड है, या कह सकते हैं आप जो है ऑलरेडी शेयर प्राइस जो है इन सब चीज़ों को डिस्काउंट करके अब वहाँ पर रुक चुका है। फिर SJVN एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। अगर आप क्वार्टरली बेसिस पर भी देखें, इस साल के अंदर भी अगर अब तक तीन क्वार्टर के बेसिस पर भी देखें तो SJVN प्रॉफिटेबल है। SJVN अगर ईयरली हिसाब से देखा जाए तो सिंस 2013 के डाटा के हिसाब से भी देखें तो ये कंपनी 2013 से अब तक प्रॉफिटेबल है।
उसके बाद भी आप शेयर में अब ठहराव देख रहे हैं, यानी कि ये सब न्यूज़ भी इस कंपनी के अंदर ऑलरेडी डिस्काउंटेड है। फिर कंपनी को पास्ट में आर ई आई ए का भी मेंबर बनाया गया, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर इस कंपनी को लीड रोल में लाया गया, यानी कि जो भी कैपेक्स होगा रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर इस कंपनी को देश में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करना है, या आप कह सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर इन कंपनियों को काफ़ी बड़ा कैपेक्स करना है, इनके दम पर ही काफ़ी बड़े कैपेक्स होंगे। तो उसके बाद भी शेयर में अब ठहराव दिख रहा है, यानी कि ये न्यूज़ भी यहाँ पर डिस्काउंटेड है। तो अब बात यहाँ पर सीधी सीधी एक सवाल खड़ा हो रहा है, आने वाले समय में कौन से ऐसे पॉइंट्स होंगे अब जो इस कंपनी के अंदर रैली 2.0 की शुरुआत करेंगे, यानी कि यहाँ से भी ये कंपनी आपको रिटर्न बनाकर देगी क्या, या इसका टॉप बन चुका है? तो उसके लिए आपको अब कंपनी के अंदर कुछ और चीजें ऐसी समझनी होंगी जो मुझे लगता है इस कंपनी की री रेटिंग में काफी बड़ा अहम रोल प्ले कर सकती हैं। सबसे बड़ा कारण बनेगा इस कंपनी का विजन। ये तो आप सभी जानते हैं कि पावर सेक्टर इस समय जो है काफी बड़े रिफॉर्म्स और कैपेक्स से गुजर रहा है और सभी सरकारी कंपनियां भरपूर कैपेक्स कर रही हैं। तो जाहिर सी बात है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर हो या नॉन रिन्यूएबल से हो, पावर सेक्टर में सभी कंपनियां कैपेक्स कर रही हैं, चाहे थर्मल में हो या हाइड्रो से हो, सोलर से हो, विंड से हो। तो इस कैपेक्स में SJVN भी कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट कर रहा है और कंपनी ने लगातार अपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन के लिए काफ़ी काम किया है। और ये कंपनी देखा जाए तो एट परसेंट लगभग 2.1 गीगावाट की कैपेसिटी पर है। हाइड्रो से कंपनी बिजली बना रही है, ये तो आप सभी जानते हैं, और लगातार इस कंपनी के पास कैपेक्स की नई नई योजनाएं हैं। और उस योजनाओं में अगर कंपनी के विजन की बात करें तो इस कंपनी का अगर हम काफ़ी लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से देखें तो 2030 तक मैनेजमेंट अनुसार ये कंपनी लगभग 25 गीगावाट की कैपेसिटी वाली कंपनी होगी, यानी कि अगले पाँच सालों के अंदर ये कंपनी यहाँ से जो है अपने बिजनेस में बहुत बड़ा जंप दिखाने वाली है। पर ऐसा नहीं है कि ये विजन अगले पाँच सालों के लिए ही है, उससे आगे का भी कंपनी के पास विजन है। और वेरी शॉर्ट टर्म विजन के हिसाब से भी देखें तो इस कंपनी के पास काफ़ी कुछ ऐसा है, मुझे लगता है वो अभी इसके प्राइस में डिस्काउंटेड नहीं है। मैनेजमेंट की माने तो कंपनी जो है लगभग 1500 गीगावाट की कैपेसिटी इस साल ही ऐड करने वाली है, यानी कि 3.5 गीगावाट की कैपेसिटी वाली कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर होगी। लगभग 7.5 गीगावाट की कैपेसिटी वाली कंपनी नेक्स्ट ईयर में हो जाएगी और लगभग 10 गीगावाट की कैपेसिटी वाली कंपनी अगले दो सालों के अंदर हो जाएगी। यानी कि पर ईयर देखा जाए तो इस कंपनी की कैपेसिटी में आपको काफ़ी बड़ा उछाल दिखने वाला है। दो गीगावाट की कैपेसिटी इस साल लगभग साढ़े तीन गीगावाट की, साढ़े तीन गीगावाट वाली कैपेसिटी लगभग 7.5 गीगावाट की, और 7.5 गीगावाट वाली कैपेसिटी लगभग 10 गीगावाट, यानी कि अगले दो सालों के अंदर मोटा मोटा अगर हम हिसाब लगाकर देखें तो इस कंपनी का बिजनेस यहाँ से लगभग साढ़े तीन गुना से चार गुना बढ़ने वाला है। यानी कि कैपेसिटी में लगभग चार गुना का उछाल आने वाला हो तो आप सोचिए उसके रेवेन्यू में कितना बड़ा यहाँ पर जंप दिखने वाला है। मैनेजमेंट की माने जो कंपनी एट प्रेजेंट लगभग 2500 से 2800 करोड़ रुपए के टर्नओवर पर है, अगले तीन सालों के अंदर लगभग 14000 करोड़ के टर्नओवर पर होगी। मैंने आपको बताया कि कंपनी ऑलरेडी प्रॉफिटेबल है। 2800 करोड़ रुपए वाली कंपनी 14000 करोड़ रुपए की सेल कर रही होगी और उस अनुपात में उसका प्रॉफिट बढ़ चुका होगा, यानी कि ये कंपनी के प्रॉफिट में आपको मल्टीपल टाइम्स का उछाल दिखने वाला है लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से अगर हम देखें। वो सब चीज़ें अभी इसके अंदर डिस्काउंटेड नहीं है। फिर एक न्यूज़ मैं आपको बताता हूँ, बाजार ने ये तो डिस्काउंट कर लिया है कि कंपनी आर ई आई ए का मेंबर है, पर बाजार ने भी ये डिस्काउंट नहीं किया है। आर ई आई ए का मेंबर बनने के बाद अब जो कंपनी पावर सप्लाई करेगी, या आप कह सकते हैं कि इसको जो यहाँ पर प्रीमियम मिलेगा पर यूनिट पर, वो भी कंपनी के एडिशनल इनकम होगी और वो भी कंपनी के रेवेन्यू में अब जुड़ने वाली है, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर ये कंपनी जो कैपेक्स कर रही है उसमें इसको काफ़ी बड़ा रोल प्ले करना है। तो आर ई आई का जो टैग इसके ऊपर लगा है उससे इस कंपनी को एक रेवेन्यू और सेल्स में एक बड़ा सपोर्ट लगने वाला है। वो सब बातें अभी इसके अंदर डिस्काउंटेड नहीं है, तो वो यहाँ पर कंफर्ट देती हैं। फिर रही बात प्राइस एक्शन की, ये बात सच है कि कंपनी ने एक साल के अंदर ढाई सौ परसेंट का रिटर्न दिया और लगभग एक सौ सत्तर रुपये के हिसाब से देखेंगे तो और भी ज़्यादा रिटर्न बना कर दिया। फिर कंपनी के अंदर करेक्शन आई, तीस परसेंट की करेक्शन पे आज कंपनी खड़ी है। नेट नेट देखें तो कंपनी ने यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न बना कर दिया है। ये जो 250 परसेंट का रिटर्न है ये मोटा मोटा जो है ये जो कंपनी ने हायर लेवल से करेक्शन दिखाई है उसको एडजस्ट करने के बाद है। तो आप देखें कंपनी ने यहाँ पर हायर साइड पर तेजी ही दिखाई है, तो मुझे नहीं लगता इसमें घबराने की किसी भी तरीके की जरूरत है। फिर बात जो लोग बाग इसके अंदर इन्वेस्टेड हैं पास से, उनको तो अच्छा खासा प्रॉफिट है, उन्हें तो इसके साथ जुड़े रहना चाहिए। फिर जिन लोगों की परचेजिंग एक सौ बीस रुपए के आसपास है या हायर लेवल पर है, ये बातें उनके लिए बड़े काम की हैं जो मैंने आज आपको बताई हैं, क्योंकि इस कंपनी की फर्दर जो री रेटिंग होगी उसके लिए हमें कैटलिस्ट ढूंढने जरूरी हैं और वो कैटलिस्ट कंपनी के अंदर ही छुपे हुए हैं। Renewable energy sector, power sector, इनकी कैपेसिटी डबल होने वाली है अगले पाँच सालों में। इनके अंदर काफ़ी स्टीम है और फिर इस कंपनी के अंदर भी काफ़ी स्टीम है और इसके कैपेक्स ये क्लियर कट बता रहे हैं और मैनेजमेंट अब खुद बता रहा है इस बात को। तो मेरी नज़र में तो SJVN जिनके पोर्टफोलियो में है, चाहे वो हायर प्राइस पर है या लोअर प्राइस पर है, उन लोगों को कतई घबराने की जरूरत नहीं है। ये कंसोलिडेशन एक महीने चलेगा, दो महीने चलेगा, तीन महीने चलेगा।
फिर भी बाजार को आगे जो न्यूज़ आनी है उनको डिस्काउंट करना है। और आपने देखा ही है कि रैली जब आई तो दो महीने के अंदर ये शेयर कहाँ से कहाँ पहुंच गए। तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, इस कंसोलिडेशन में रहिए। अच्छा है शेयर इतना चलने के बाद कंसोलिडेट हो रहा है और अच्छा है, और तेजी से फिर इसके लिए अच्छा होगा चलने के लिए। और वन वे रैली आप सोचें कि अगले पाँच साल का सब कुछ शेयर एक साल में डिस्काउंट कर लेगा तो इतना आसान नहीं है। इतनी बड़ी रैली आ जाएगी तो वो बबल बन जाएगा। तो आप लॉन्ग टर्म व्यू के साथ SJVN के अंदर सिटेड हो जाइए। ये कंपनी अब जो कंसोलिडेशन कर रही है, मुझे लगता है रैली 2.0 के लिए कंपनी स्टार्ट होने की तैयारी कर रही है, क्योंकि इसका जो कैपेक्स जो चल रहा है, कैपेसिटी एडिशन, आपको नियर टर्म में इसके रेवेन्यू में कन्वर्ट होता हुआ दिखाई देगा। और ये कंपनी अगले कुछ महीनों में ही आपको लगभग साढ़े तीन गीगावाट की कैपेसिटी पर पहुंचती हुई दिख सकती है। तो इसका इम्पैक्ट फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी के ऊपर दिखेगा, वही उस समय उसकी री रेटिंग का टाइम होगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरा आज का ये वीडियो SJVN को लेकर आज आपको काफी कुछ जानने को बताएगा। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात करते हैं एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।